आज का DICTATION 80 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। सभापति महोदय, अगली पंचवर्षीय योजना पर अपने विचार प्रकट करते हुए मैंने भ्रष्टाचार ही समाप्त करने की ओर सदन का ध्यान आकर्षित किया था। मेरा यह मानना है कि यदि इस देश से भ्रष्टाचार दूर नहीं होगा तो हम अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो सकते और न ही अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। आज तक जो होता रहा है उसमें एक सबसे बड़ी बाधा हमारे सामने यह आई है कि अधिकारियों का ध्यान गांवों की ओर नहीं है, उनका ध्यान शहरों की ओर अधिक रहता है और यही कारण है कि देश की 80% आबादी जो कि गांवों में रहती है की तरफ वे उदासीन रहते हैं। महोदय, मेरा सबसे पहला सुझाव यह है कि सरकारी अधिकारियों को समय-समय पर गांवों में जाकर वहां के लोगों की समस्याओं की जानकारी प्राप्त करनी चाहिए और उनकी कठिनाइयों को दूर करने के प्रयास किए जाने चाहिए। कुछ ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए जिससे कि हर अधिकारी प्रत्येक वर्ष कुछ दिन देहातों के अंदर जाकर रहे और उन लोगों के सीधे संपर्क में आए। इससे योजनाओं को कार्यान्वित करने में बहुत सहायता मिलेगी। एक दूसरा सुझाव मैं यह देना चाहता हूं कि अधिकारियों को काम करने के लक्ष्य दिए जाएं और ये लक्ष्य निर्धारित समय में पूरे किए जाने चाहिए। जो अधिकारी निश्चित समय के अंदर उन लक्ष्यों को पूरा कर ले उन्हें प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए और जो पूरा न करे।
पाएँ, उनके मामले में समुचित कार्यवाही की जानी चाहिए। महोदय, आज चारों ओर से यह कहा जा रहा है कि स्थिरता नहीं है। स्थिरता के लिए शांति और व्यवस्था का होना बहुत आवश्यक है। यदि देश में शांति और व्यवस्था होगी तो हमारी योजनाएँ सुचारू रूप से चल सकेंगी। हमारी जो शक्ति आज शांति और व्यवस्था स्थापित करने में लगती है, उस शक्ति का प्रयोग हम अपनी योजनाओं के काम में लगा सकते हैं। हमारा अनुभव बताता है कि इस देश में किसी एक आदमी या दल की मनमानी नहीं चल सकती और उसे चलने भी नहीं देना चाहिए। महत्वपूर्ण निर्णय जनता की इच्छा के अनुरूप ही होने चाहिए। जहाँ तक दूसरे कार्यक्रम का संबंध है, उसके लिए आवश्यक है कि सभी दल इस मामले में आपसी सहयोग के साथ निर्णय ले, अन्यथा देश में अशांति, अव्यवस्था हो सकती है। इसलिए यह अत्यंत आवश्यक है कि इस बात को पूरी गंभीरता से लिया जाए। अध्यक्ष महोदय, मैं आपको एक और बात बतलाना चाहती हूँ और वह यह है कि कृषि विभाग को योजना आयोग ने बहुत गलत रास्ते में बिठा दिया है। उन लोगों के पास लड़ने के लिए दम नहीं है और देश में खाद्यान्न का उत्पादन बढ़ाने के लिए जो योजनाएँ चाहिए और उनके लिए जो धनराशि चाहिए, वे उनको पूरी तरह संस्वीकृत नहीं करा पाते हैं। कृषि विभाग तो ज़मीन की तरह आधार होता है और उसी पर देश के लिए पर्याप्त अन्न पैदा करने का महान भार है। इसलिए यह बहुत आवश्यक है कि अधिक अन्न उपजाने के मार्ग में जो भी आवश्यक कदम यह विभाग उठाना चाहे।
उसमें किसी तरह की रुकावट न हो। बहुत सी हड़तालें हो सकती हैं, मजदूर काम से बरी हो सकते हैं, लेकिन किसी भी हालत में वे खाने से बरी नहीं हो सकते। अब हम देखते हैं कि मिलों और कारखानों में हड़तालें हो जाती हैं, छुट्टी हो जाती है तो आम काम के दिनों की अपेक्षा लोग उन दिनों में ज़्यादा खाना खाते हैं, ज़्यादा दावतें करते हैं। आज यह हमारे लिए यह सर्वाधिक महत्व का विषय है कि हमारा अन्न का उत्पादन उस गति से बढ़े ताकि हम अपनी खपत से अधिक उत्पादन कर उसका निर्यात कर सकें। सरकार तथा इस मंत्रालय के लिए यह समस्या एक बड़ा सिरदर्द पैदा कर रही है। हर एक विभाग में बड़े-बड़े अधिकारी बैठे हैं और हजारों रुपए के बड़े-बड़े वेतन ले रहे हैं। समाप्त।